आज बनाएंगे पोहे की एकदम नई और युनीक रेसिपी जिसको बनाने के लगबग हमें डेट कटोरी पोहे की जुरुत है और इसको अभी हमें भिगा के रखना होगा पोहे को लगबग आपको पांच एक मिनट के लिए डेट कटोरी में भिगा के रखना होगा डेढ़ी कटोरी पानी लिया है और बस ये पांच मिनट के बाद हमें फटाफट से निचोड़ के पोहे ड्राई निकाल लेने है तो दोस्तों हमारे पांच मिनट लगबग हो चुके हैं और ये ड्राई पोहा हमने निकाल लिया है अब इस पोहे में मिक्स करेंगे हम कुछ वेजिस जिसमें सबसे पहले हम मिक्स करेंगे प्याज प्याज के बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे और कुछ वेजिस जिसमें सबसे पहले हमने डाली है थोड़ी सी मोटा ग्रेट करी हुई गाजर ताकि वो हमारे मुह में आए एकदम पिघलना जाए थोड़ा सा धनिया और आलू को भी कद्धुकश करेंगे और फटा फट से इस सारे मिर्षन में हमने कुछ और स्पेशल चीज़े डाली है क्योंकि यह जो पोहे की रेसिपी है बहुत ही युनीक है और शहद ही आपने ट्र के लिए थोड़ा सा काली मिर्ची और अब इसमें डालेंगे दोस्तों कॉन फ्लार ताकि अच्छे से बाइंड हो सके और अब इसमें डालेंगे थोड़ा से सफेद तिल और इसका आटे की तरह एक डो बना लेंगे यह जो हमने आज पोहे की रेसिपी बनाई है यह बहुत ह क्रिस्पी बनेगी और जो मुफलियां इसमें हमने एड करी हैं और मोटी मोटी हलकी गाजर वो इसका इतना यूनिक स्वाद बना देगी कि आप बहुत ही ज्यादा मजा आ जाएगा आपको इसको खाते वे जो मुफलियां इसमें करारी करारी मुह में जाएंगी दोस्तों चोटे चोटे टुकडे उसका जो मजा आने वाला है वो भी आपको वीडियो में आगे पता चलेगा आपने इसका बढ़िया से गोल गोल करके डो बना लिया है लगबग और जल्दी से आपको इस डो को हम सेट होने के लिए छोड़ देना होगा तो चलिए दोस्तों हमारा तो यह लगबग तयार हो गया है अब इसको दो-चार मिनिट सेट होने के लिए छोड़ देंगे उसके बाद दोस्तों हम इसमें से छोटी-छोटी बॉल्स तयार करेंगे गुलाब जमुन साइज की यह गोल गोल आपने बढ़िया से जितनी भी इसमें से बॉल्स निकल जा तो एक-एक करके आपकी धेर सारी छोटी-छोटी बॉल्स तयार हो जाएंगी यह जो पोई का नाश्ता है दोस्तों यह एकदम ही यूनिक है क्योंकि आपको हैंड में पता चलेगा कि ऐसे तो कभी हमने पोई के साथ किया ही नहीं था तो हमारी धेर सारी बॉल्स तयार हो ग जो मूफली हैं दोस्तों क्रिस्पी-क्रिस्पी तली-तली इसमें मूँ में आएंगी वह मजा आ जाएगा यह दोस्तों आज जो हम फोहे का मंचूरियन बना रहे हैं यह बहुत यूनिक स्टाइल है और यह ड्राई और ग्रेवी दोनों तरीके से आपको पता चल जाएगा अभी वीडियो में आगे और बहुत ज़्यादा फरक नहीं होता बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है और अभी आपको लगेगा कि यार इतनी असानी से भी कि घर में मंचूरियन बनके तयार हो सकते थे जी हाँ दोस्तों आज यह होके रहेगा तो चलिए यह अच्छे से आ भी वहें हैं और कुछ और मंचूरियन समों डाल देते हैं उन्हें भी फटा फट से फ्राइए कर लेते हैं और फटा फट वह भी सारे के सारे उसी प्लेट में निकाल लेते हैं कंश मुष्याद और वी थे मेरे पास जो में बात मर फ्राइए कर लोगा 이나 चलित दोस्तों य का तड़का तयार करना है मंचूरियन का तड़का चाइनीज तड़का जी हाँ दोस्तों तो चलिए आपके सारे मंचूरियन तो तयार हो चुके हैं तड़का लगाने के लिए उसी कड़ाई में हम ओईल को थोड़ा कम कर लेते हैं और बाकी मंचूरियन हमारे तल गए तो उस देंगे यह जब कच्चा कच्चा चाइनीज चीजों में डाता है बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है अब हमने लंबी-लंबे प्यास काटके रखे थे और थोड़ी सी अब इसके बाद इसमें डाल देंगे लंबी-लंबी कैपसिकम बहुत ही authentic एकदम real manchurian flavor आने वाला है घर में एकदम चाइनीज क्योंकि जो इसमें हम आगे की चीजे इस्तिमाल करने वाले हैं वो भी एकदम चाइनीज भड़िया recipe के लिए मज़ा दिला देंगी तो चलिए दोस्तो इसको हलका सा पकने देते हैं जादा नहीं पकने देना वहीं एक कर्टोरी में थोड़ा सा दोस्तो काली मिर्च जादा मसाले नहीं होते इसमें थोड़ा सा Italian seasoning दूसरे तरीके के चाइनीज तरीके के मसाले होते हैं थोड़ी soya sauce black color की थोड़ी सी tomato ketchup हलका खटा मीटा फ्लेवर के लिए और साथ ही में थोड़ी सी चिली केचप यह नहों तो आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं या कैचप बहुत अच्छा फ्लेवर देगी लेकिन इसको अच्छे से मिक्स कर लिजिए यह देखिए फ्रेंज और अभी बस यही अच्छे से मिक्स होने के बाद इसमें हलका सा पानी डाल लेते हैं ताकि इसमें लंज ना बने और मिक्स कर लिजिए अब अगर दोस्तों आपको ग्रेवी नहीं चाहिए तो मंचूरियन के सबसे पहले हमने दोस्तों इसमें डालना है नमक और इसको पकाएंगे तो चलिए फ्रेंज वेट कर लेते हैं थोड़ा सा घूम जाए और उसके थोड़ा सा नमक डाल दिया अब हलका सा इससे पकाएंगे दो से तीन मिनट जादा नहीं वह भी आम आज पे और हो गए हमारे दो थीन मिनट अब दोस्तों हम इसमें बाखी सारे स्पाइस को एड़ कर लेते हैं मैंने बताया इसमें पंजाबी मसाले टाइप फ्लेवर नहीं आता चाइनिज टाइप फ्लेवर आता है तो इसमें हम थोड़े मसाला डालेंगे जैसे लाल मिर्च देगी मिर्च कलर के लि नहीं जो दोस्तों मैंने तयार कर रहा था पेस्ट कॉण फ्लार का सॉसिस के साथ इसे धीरे-धीरे करके डालेंगे एक साथ नहीं डालेंगे अब दोस्तों अगर आप ड्राय मंचूरियन बना रहे हो तो तो यहीं पर मैटर खतम इसमें मंचूरियन को डाले और यह लगब अगरेंगे इसमसे दोस्तों मैं चूरीन से और पानी, क्योंकि वादwon कर दोस्तों oraz कर इसे से यह घाड़ी हो जाएगी, घठ काईप हो जाएगी और बस ग्यास को कर दिया है दोस्तों जटपट बन कर देते हैं बन और उपस स्प्रिंकल कर देते हैं स्प्रिंग ओनियन धनिया कुछ भी आपके पास एविलेबल हो ग्रीन चिलीज बासी से अच्छे से मिक्स कर दीजे और इसे अब सर्फ करते हैं और गार्निश करते हैं बहुत ही बड़िया पोहे की य कोहे के जबर्दस मंचूरियन जरूर कमेंट करके बताईएगा